Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप अपने WhatsApp पे फुल स्क्रीन का डीपी कैसे लगा सकते हैं। अभी क्या होता है, आप कभी भी अपने डीपी चेंज करते हैं तो उसमें पूरा फुल स्क्रीन में डीपी नहीं आ पाता, वो कहीं साइड से या ऊपर से या नीचे से वो कट हो जाता है। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना, तो इस वीडियो में मैं वही बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए आपको मोबाइल में कुछ नहीं करना, आपके पास एक पीसी होना चाहिए। अगर आपके पास पीसी नहीं है तो आप ऐप से भी कर सकते हैं, लेकिन ऐप का वो ज़्यादा बढ़िया नहीं होता। ज़्यादा बढ़िया होगा आप अपने कंप्यूटर से करें इसे। तो आपके कंप्यूटर में पावर पॉइंट इंस्टॉल होना चाहिए, तो पावर पॉइंट खोल लें। मैं अपना पावर पॉइंट खोलता हूँ। यहाँ से कोई भी एक ब्लैंक पेज ले लें और यहाँ से ये ब्लैंक पेज आ गया हमारे पास। ठीक है, यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले मैं आपको डीपी चेंज करके दिखाता हूँ। सपोज़ मेरे पास यहाँ पे कोई डीपी नहीं है इसमें, मैं यहाँ से अपलोड फ़ोटो करता हूँ, टेम्प कंटेनर, इमेज एसेट, और मैं यहाँ से इसका फ़ोटो लेता हूँ। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा साइड से जो है काफ़ी जो हमारा बैकग्राउंड है वो सब कट हो रहा है। अगर मैं यहाँ से पूरा माइनस पे क्लिक करके जूम आउट कर दूँ फिर भी हमारा जो है ये सारी चीज़ें कट होके आ जाएगा। ठीक है, यानी कि पूरा नहीं आएगा। तो इसे मैं कट करता हूँ और आपको आना है फिर से पावर पॉइंट में। पावर पॉइंट में आने के बाद क्या करना है, आपको एक स्क्वायर शेप लेना है आपको, जो कि यहाँ से शेप में आने के, इंसर्ट में आने के बाद शेप में आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं शेप है ये, ठीक है, रेक्टेंगुलर है, लेकिन इससे हम स्क्वायर कैसे बनाएंगे, यहाँ से क्लिक करने के बाद आपको शिफ्ट होल्ड करना है, कीबोर्ड बटन में शिफ्ट होता है और इसे क्लिक करें। आप देख सकते हैं अगर शिफ्ट बटन दबा के अगर आप इसे करते हैं तो ये बिल्कुल लंबाई और चौड़ाई जो है दोनों सेम होगा। अगर आप शिफ्ट छोड़ देते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे रेक्टेंगुलर भी बन सकता है ये। ठीक है, मैं फिर से शिफ्ट दबा दिया तो आप देख सकते हैं बिल्कुल लंबाई और चौड़ाई दोनों सेम आ रहा है। तो WhatsApp DP में क्या है कि आपको लंबाई और चौड़ाई फ़ोटो का दोनों का सेम होना चाहिए, तभी वो फुल स्क्रीन में आ पाएगा, चाहे वो कितना बड़ा भी हो, लेकिन लंबाई और चौड़ाई दोनों का सेम हो। तो हमारे फ़ोन के फ़ोटोज़ में क्या होता है कि लंबाई ज़्यादा होता है और चौड़ाई कम होता है, तो इसीलिए वो उसे क्रॉप करने के चक्कर में जो है साइड साइड से वो कट हो जाता है। तो अब क्या करना है, इस रेक्टेंगुलर ये जो स्क्वायर है हमारे पास शेप, इसके अंदर ही आपको फ़ोटो सेट करना है। तो जो भी फ़ोटो आपको सेट करना है डीपी में, उस फ़ोटो को यहाँ से इंसर्ट कर लें। पिक्चर में आते हैं, सपोज़ मुझे ये फ़ोटो इंसर्ट करना है, ओके, मैं इसे कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं ये फ़ोटो काफ़ी बड़ा है, तो इसका आप देख सकते हैं लंबाई और चौड़ाई दोनों अलग-अलग है। तो इसे हम करते हैं छोटा, छोटा आपको करना है यहाँ साइड से ही, अगर आप यहाँ से करेंगे तो आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा जो है कंप्रेस होने लगता है, ठीक है। तो आपको जब भी फ़ोटो को छोटा करना हो तो आप साइड से ही करें, तो इससे क्या होगा कि जो ओरिजिनल साइज़ है उसी में बड़ा छोटा होगा ये, ठीक है। तो आपको इस वाले रेक्टेंगुलर शेप के अंदर इसे फिट करना है, ठीक है। बस इतना ही, आपको इससे ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करना है, क्योंकि अगर आप इससे अगर इस शेप में ले आएंगे तो देखो क्या हो गया, फ़ोटो बिल्कुल बेकार सा लग रहा है। आपका फुल स्क्रीन तो आ जाएगा, लेकिन आप देख सकते हैं स्ट्रेच सा लग रहा है, ठीक है। तो इसे मैं कंट्रोल जेड करके करता हूँ। तो आपको ऐसे ही रखना है और इसे ऊपर कर दे या बीच में रखना है, जैसे भी रखें। तो आपका ये फ़ोटो जो है ये भी और ये दोनों मिला के आपका एक फ़ोटो बन गया, यानी कि इस टाइप का आपका फ़ोटो होगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लैंक स्पेस है, यहाँ भी ब्लैंक स्पेस है। अगर आप इसे दूसरा कलर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं तो फिर आप इसे ऐसे भी कर सकते हैं। यहाँ से मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ, यहाँ से आई ड्रॉप लेके और ऐसा ही कलर ले लेता हूँ, ठीक है। इसे करने के बाद आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है, यानी कि दोनों को कंट्रोल ए करना है। कंट्रोल ए करने से क्या है, दोनों सेलेक्ट हो गए। उसके बाद कंट्रोल जी करना है। कंट्रोल जी करने से क्या होगा कि वो ग्रुप बन जाएगा। अभी क्या है, अगर मैं इसे पकड़ के इधर खींचूं तो ये अलग हो रहा है, ठीक है, यानी कि दोनों अभी ज्वाइंट नहीं है। तो दोनों को ज्वाइंट करने के लिए दोनों को सिलेक्ट करना होगा और राइट क्लिक करके ग्रुप ग्रुप कर देना है, या तो फिर कंट्रोल जी करके ग्रुप कर देंगे। तो अब क्या है कि अब मैं यहाँ से किसी को भी पकड़ूँ तो दोनों ही चिपक गया एक दूसरे के साथ, इसे दोनों को मैं खींच सकता हूँ। तो अब ये आपका प्रोफाइल लगने के लिए रेडी हो गया। अब इसे क्या करना है, आपको इस पर राइट क्लिक करना है और सेव एज पिक्चर करना है। सेव एज पिक्चर आपको डेस्कटॉप पे या कहीं भी रख लें। मैं इसे पिक्चर वन के नाम से सेव कर लिया। तो आप देख सकते हैं, अगर मैं इसकी प्रॉपर्टी दिखाऊं आपको डिटेल्स, तो प्रॉपर्टी आप देख सकते हैं इसकी यहाँ पे है 924 गुणे 925, यानी कि बिल्कुल लगभग स्क्वायर है ये, ठीक है। एक पिक्सल से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो ये लगभग स्क्वायर है पूरा, लंबाई और चौड़ाई दोनों जो है सेम है। तो अब आते हैं WhatsApp पे और फिर से यहाँ पे ऐड पिक्चर अपलोड पिक्चर करते हैं। और यहाँ पे सॉरी ये डेस्कटॉप पे है ये, तो पिक्चर वन, इसे मैं ओपन करता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये अभी भी कट हो रहा है, लेकिन जैसे ही मैं इसे माइनस पे क्लिक करके छोटा करूँगा तो आप देख सकते हैं ये फुल स्क्रीन में आ गया। तो ये कंप्यूटर का है इसलिए यहाँ पे सर्किल दिखा रहा है, लेकिन सर्किल दिखा रहा है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है, हाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे ये सर्किल है। एक्चुअली क्या है, ये यहाँ से यहाँ तक है, ठीक है। आप देख सकते हैं ये स्क्वायर यहाँ तक है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, यानी कि ये फुल स्क्रीन आ रहा है, ठीक है। आप अगर मोबाइल पे इसे लगाना चाहेंगे तो ये बिल्कुल फुल स्क्रीन में आएगा, कहीं पे क्रॉप नहीं होगा ये, ठीक है। तो कंप्यूटर में ये सर्किल में दिखाता है इसलिए ये ऐसा दिखा रहा है। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि ये हमारा कट जाएगा, ये पूरा आएगा हमारा, ठीक है। तो मैं इसे करता हूँ यस।
तो आप देख सकते हैं हमारा जो है कहीं भी कुछ भी क्रॉप नहीं हुआ, बिल्कुल फुल स्क्रीन में हमारा फ़ोटो आ रहा है। आप देख सकते हैं कहीं से कुछ भी क्रॉप नहीं हुआ। तो मोबाइल पे भी अगर आप इसे सेंड कर लेंगे मोबाइल में किसी तरह से और वहाँ से भी सेट करेंगे तो ये बहुत ही आसानी से हो जाएगा। तो उम्मीद है ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.